नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। लौंग जो आपके जीवन को संवार सकती है। लौंग के बहुत सारे उपाय होते हैं और तांत्रिक भी होता है, आप नियमित रूप से प्रयोग भी कर सकते हैं। आप तमाम तरह के प्रयोग करके जीवन को सुरक्षित बना सकते हैं। लौंग के चमत्कारिक उपाय जो आपकी सारी समस्याओं को दूर करके आपके जीवन में खुशियाँ लौटा सकता है। दोस्तों, अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा तो सिर्फ एक बार इसका प्रयोग कीजिएगा, आपको खुद ब खुद विश्वास होने लगेगा। आप तो भगवान को मानते ही होंगे, आप जिस भी धर्म के हैं आपके अपने अपने भगवान हैं, उनको तो मानते होंगे। तो दोस्तों चलिए हम आपको बतलाएंगे आज लौंग का क्या उपाय करें कि जीवन में तमाम परेशानियां समाप्त हो जाएं। आप अगर हिंदू धर्म के हैं तो जब भी दिया जलाते हैं सरसों तेल का दिया, सिर्फ बृहस्पतिवार के दिन सरसों तेल का दिया शाम में नहीं जलाना चाहिए, घी का दिया जलाना चाहिए, बाकी दिन आप जला सकते हैं। तब इसमें दो लौंग डाल दीजिए और फिर भगवान की आरती कीजिए, हनुमान जी की आरती कीजिए। फिर देखिएगा जीवन से तमाम परेशानियां कैसे दूर होती है। अगर आप हिंदू धर्म के नहीं हैं, किसी और धर्म के हैं, तब आप कपूर के साथ सहारे दो लौंग जलाइए, आपके घर के वातावरण भी पवित्र रहेगा और आपके जीवन की तमाम परेशानियां भी दूर हो जाएंगी। यह तो थी बहुत ही सिंपल सा ऐसा उपाय जो अचूक है, इसका कोई काट ही नहीं है। दोस्तों आप तो पूजा करते ही होंगे। अब हम बात करते हैं हमारे वैदिक ज्योतिष के अनुसार अगर आप सुबह पूजा में जब दिया जलाते हैं तब इस घी के दिया में दो फूल वाली लौंग, अब ये फूल वाली लौंग क्या होती है, आपने सामने लौंग की तस्वीर देख रही होगी, उसमें मुख पे फूल सा बना हुआ है, ये पूर्ण है, ये टूटा हुआ रहेगा तो वो अधूरा होगा, तो आपको अधूरा लौंग, टूटा फूटा हुआ लौंग नहीं डालना है, बल्कि समूचा दो लौंग, कभी भी एक लौंग का उपाय मत कीजिएगा, दो लौंग डालिएगा। आप दिया में जलाएं या फिर कपूर के सहारे इस लौंग को जलाइए और आप देखिएगा, आप पूरे घर में इसे घुमाइए प्लेट में जलाकर, आपके घर में जो विघ्न बाधाएं आ रही हैं, आपके कार्यों में आ रही हैं, व्यवसाय नौकरी में आ रही हैं, वो दूर हो जाएंगी और आपको सफलताएं प्राप्त मिलने लगेंगी। दोस्तों बहुत मेहनत के बाद भी अगर आपका काम नहीं बनता है, परेशानियां ज़्यादा हो रही हैं, लगता है किसी ने कुछ कर दिया है, तब क्या करेंगे, एक नींबू लें, एकदम पीला सा नींबू लीजिएगा और उसमें ज़रा भी दाग धब्बा ना हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। शनिवार के दिन इस नींबू के ऊपर चार लौंग लगाइए चारों साइड, हनुमान जी के मंदिर में जाके कीजिएगा। अब वहीं पर खड़े होकर ओम श्रीं हनुमते नमः, ओम श्रीं हनुमते नमः इस मंत्र का इक्कीस बार जप कीजिए। अब उस नींबू को अपने पॉकेट में अपने पास रख लें, पर्स में जहाँ भी रखना है, और प्रणाम करके भगवान को निकलिए। आप जिस भी काम से जाएंगे उस नींबू को लेकर आपका मनोकामना पूर्ण हो जाएगा।
दोस्तों, अगर मन आपका अशांत रहता है, मानसिक परेशानियां हैं, तमाम तरह के बुरे विचार मन में आते हैं, चिंताएं बढ़ती जा रही हैं, तब क्या करेंगे? एक कपूर का टुकड़ा लें, छोटा सा लीजिएगा, और एक फूल वाली लौंग लें। अब दोनों को एक साथ लेकर खा लें। कुछ देर बैठे रहें, देखिएगा आपका मन शांत हो जाएगा और मन में जो नकारात्मक विचार आ रही थी वो दूर हो जाएंगी। कहते हैं चिंता करने से समस्या का सॉल्व नहीं होता, बल्कि समस्याएं और बढ़ती हैं। एक तो आप मानसिक रूप से बीमार हो जाएंगे, कहते हैं ना चिंता चिता समान, तो इस बात का ध्यान रखिएगा हमेशा। हाँ, टेंशन रहती है जीवन में तो चिंताएं आ ही जाती है, पर ये उपाय करके आप टेंशन मुक्त होइए, रास्ता भगवान दिखाएंगे आपको। दोस्तों, एक हम आपको बहुत ही अचूक उपाय बतलाएंगे और ये आप अपने जीवन के तकलीफ को दूर करने के लिए, जब आपको लगे कि कहीं और कोई रास्ता ही नहीं है, तब इस उपाय को जरूर कीजिएगा। फूल वाली लौंग 108 दाने लें, अब उसे पानी में रख दें, भिगो दें। अब कुछ देर 10 मिनट 15 मिनट के बाद ये देखिएगा फूल जाएगा। अब सुई में लाल धागा डालें, डेमसी धागा आता है ना फूल बनाने वाला, वो लीजिएगा, वो मजबूत होता है। अब वैसे आप कोई भी धागा इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सुई के सहारे सभी लौंग को एक एक करके डाल के 108 दाने इसका माला बना लें। इसे आपको शनिवार या मंगलवार के दिन बनाना है। अब सवा किलो आटा, उसमें गुड़ डालें और घी, ये सभी मिक्स करके रोट बना लें। जैसे मीठी रोटी होती है ना, बल्कि वैसे ही बिल्कुल रोट बनती है। घी में आपको तल के बनाना है, छोटी छोटी पूड़ियाँ की तरह रोटियाँ बनेंगी। और इस रोट को हनुमान जी को अर्पित करें और ये जो लौंग आपके माला बनाई है उसे हनुमान जी को पहना दे। अगर आप महिला हैं तो आप मत पहनाइएगा, चरणों में रखिएगा। आप पुरुष हैं तो हनुमान जी के गले में पहना दीजिएगा और उनसे प्रार्थना कीजिए कि जीवन में जो तकलीफ़ें हैं वो दूर हो जाए। यकीन मानिए आपके जीवन की तमाम परेशानियां दूर हो जाएगी। और आपने जो ये रोट बनाया है सवा किलो, ये गाय को खिला दें। दोस्तों, कई बार क्या होता है, आप व्यवसायी हैं, आप जॉब करते हैं, दबाव में आकर कुछ गलत काम करना पड़ता है जिसे आप करना नहीं चाहते हैं। ऐसे में क्या करेंगे? अगर आपकी इच्छा के विरुद्ध आपसे लोग दबाव में आकर काम करवा रहे हैं तब तब ऐसे में आप नुकसान भी उठाना पड़ता है ऐसे करने से। इसलिए आप क्या करिए, एक कपूर का छोटा सा टुकड़ा लें, एक फूल वाली लौंग लें, अब दोनों को एक साथ जला दें।
अब इस जो राख को आप जला दिया है आपने, ये जो राख है तीन दिन में थोड़ी थोड़ी खा लें, बस थोड़ा सा उंगली लगाना है और मुंह में टच कर लेना है। आपकी इच्छा के विरुद्ध जो लोग आपसे काम करवा रहे हैं वो खुद ही साइड हो जाएंगे, आपसे नहीं करवाएंगे। बहुत ही अचूक उपाय है, इसे ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, अगर आपके कार्यों में बार बार विघ्न आ रही है, बाधाएं आ रही है, कार्य पूरा नहीं हो पा रहा है समय पर, चाहे वो आपकी लड़की का विवाह हो, लड़कों का नौकरी हो, आपके घर में कोई परेशानी हो, घर नहीं बन पा रहा है, तमाम तरह की विघ्न बाधाएं होती हैं जीवन में, तो ऐसे में क्या करेंगे, गणेश जी के शरण में रहेंगे। गणेश जी को एक ऐसा चित्र घर में या दुकान में आप लगाइए जिनकी सूंड दाईं तरफ मुड़ी हो। याद रखिएगा, दाहिने तरफ मुड़ी हुई सूंड वाले गणेश जी की तस्वीर या फिर कैलेंडर ले आइए, या आपके पास है तो बहुत अच्छी है। अब इनके सामने एक लौंग फूल वाली और एक सुपारी रखिए। सुपारी में मौली धागा लपेट दीजिएगा और जब भी आपको कहीं काम से जाना हो तो एक लौंग और एक सुपारी आप साथ लेकर जाइए। ये जो आपने उन्हें अर्पित करके रखा है, काम आपका ज़रूर पूरा होगा। और आप लौंग को मुंह में ले लीजिएगा और सुपारी वापस लाकर गणेश जी के आगे रख दीजिएगा और जाते हुए कहिएगा, जय गणेश काटो कलेश, आपको लाभ जरूर होगा। दोस्तों, अगर धन लाभ में परेशानियां आती है, धन टिकता नहीं है, तब क्या करेंगे? सरसों के तेल के दिया जलाइए, उसमें लौंग डालिए दो और हनुमान जी की आरती कीजिए शनिवार के दिन, मंगलवार के दिन, धन लाभ जरूर होगा। अगर आपके शत्रु बहुत परेशान कर रहे हैं तब क्या करेंगे? सात बार बजरंग बाण का पाठ करें और हनुमान जी को लड्डू का भोग लगाइए। पांच लौंग पूजा स्थान में देसी कपूर के साथ एक साथ मिलाकर जला दीजिए और जो भस्म होता है उसे लगाकर घर से बाहर जाइए। आप देखिएगा शत्रु आपको फिर कभी परेशान नहीं करेगा। और ये लौंग को आप जो बनाया हुआ है भस्म, इसको सुरक्षित बनाकर रखिए घर में। जब भी आपको ज़रूरत हो इसका तिलक लगाइए, फिर से आप बना सकते हैं। उपाय वही करना है, सात बार बजरंग बाण का पाठ करना है, लड्डू का भोग लगाना है और फिर लौंग जलाना है। छोटे-छोटे उपाय करके आप जीवन में तमाम तरह की परेशानियों को दूर कर सकते हैं, जीवन में खुशियां आ सकती है। तो ये उपाय आपको कहीं ना कहीं आपके मनोबल को ऊंचा करेगी, जीवन की परेशानियां खत्म करेगी। तो दोस्तों, हम आपसे विदा लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हर हर महादेव।